हेलो फ्रेंड्स, क्या आप कॉपर आर्टिकल Export करना चाहते हो? तो वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि आप कॉपर आर्टिकल कैसे Export कर सकते हो। मैं खुद भी यहाँ पे कॉपर आर्टिकल Export करता हूँ, जिसमें मेनली हो गया कॉपर बॉटल। तो आप यहाँ पे देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट टाइप का जो कॉपर बॉटल आता है मैं Export करता हूँ। तो आप यहाँ पे इसका सैंपल मेरे पास जो नए पीस पड़े हैं आप यहाँ पे देख सकते हो। कॉपर की कोई भी प्रोडक्ट हो, चाहे कॉपर के आर्टिकल हो या कॉपर की बॉटल हो, उसकी अच्छी डिमांड है तो आप ये प्रोडक्ट को Export कर सकते हो। तो कोई भी प्रोडक्ट को Export करना है तो सबसे पहले उसके यूज़ के बारे में जानना जरूरी है कि इसका यूज़ क्या है, कौन इसको यूज़ करेंगे। तो कॉपर आर्टिकल हो गया, उसका जो है बॉटल के रूप में यूज़ होता है, उसका होम डेकोरेशन के अंदर यूज़ होता है, उसका मंदिर के अंदर यूज़ होता है। अगर आपके पास कॉपर के स्पेयर पार्ट है इंडस्ट्री में जो यूज़ होते हैं तो उसकी डिमांड तो बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि हर एक इंडस्ट्री के अंदर जो है कॉपर के पार्ट्स लगते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे गवर्नमेंट जो है क्या क्या बेनिफिट कॉपर को दे रही है। तो सबसे पहले यहाँ पे मिलता है ड्यूटी ड्रॉबैक, डी बी के मिलता है। अब मैं यहाँ पे आपको बता दूं डी बी के जो है like one percent two percent मिल रहा है, बट डिपेंड रहेगा प्रोडक्ट के ऊपर, क्योंकि आपका कौन सा प्रोडक्ट है, आपका वायर है, आपका स्पेयर पार्ट है, आपका कॉपर बॉटल है, तो उसके हिसाब से जो है यहाँ पे आपको बेनिफिट मिलेगा। कॉपर बॉटल पे जो गवर्नमेंट का बेनिफिट मिलेगा डी बी के, या तो परसेंटेज में मिलेगा वन या टू परसेंट जो भी है वो मिलेगा, या पर किलो के हिसाब से सिक्सटी रुपीज फिक्स मिलेगा, फिफ्टी रुपीज सिक्सटी रुपीज जो भी है आपकी प्रोडक्ट के हिसाब से, एच एस कोड के हिसाब से वो आपको फिक्स मिलेगा। मतलब यहाँ पे दोनों में से कोई एक मिलेगा, which ever is लो। मतलब या तो आपको परसेंटेज में मिलेगा या फिर पर किलो आपको रुपीज के अंदर बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट बेनिफिट है R O D T P road tax. तो यहाँ पे जो मैं गवर्नमेंट की साइट पे देख पा रहा हूँ उसके हिसाब से यहाँ पे point thirty percent R O D T P यहाँ पे कॉपर को मिल रहा है। नेक्स्ट है इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम। मतलब कॉपर आर्टिकल को आप Export करने के लिए प्री शिपमेंट फाइनेंस के अंदर आप लोन लेते हो तो as a manufacturer exporter government आपको फाइव परसेंट का सब्सिडी देगी। मतलब आप टेन परसेंट के इंटरेस्ट पे Export के लिए आप लोन लेते हो तो गवर्नमेंट जो है फाइव परसेंट इंटरेस्ट बेयर करेगी, आपको सिर्फ जो है फाइव परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा। एंड मर्चेंट एक्सपोर्टर को बेनिफिट यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, जो गवर्नमेंट की साइट पे लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। और यहाँ पे मैं क्लेरिफिकेशन कर दूं, duty drawback and R O D T P के जो बेनिफिट है वो मर्चेंट एंड मैन्युफैक्चर एक्सपोर्टर दोनों को मिलते हैं। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम जो है वो कभी कभी जो है मर्चेंट को नहीं मिलती है, मैन्युफैक्चरर को मिलती है, but duty drawback and R O D T P merchant exporter को भी मिलेगा। और हम Export के स्टेटिस्टिक की बात करें तो इंडिया से जो है कॉपर के आर्टिकल्स एंड कॉपर के जो यूटेंसिल्स है, कॉपर की जो प्रोडक्ट है उसका Export जो है बढ़ रहा है, एक अच्छी बात है। तो आप भी जो है कॉपर यूटेंसिल्स को Export कर सकते हो।
अब आप यहाँ पे बोलोगे सर प्रोडक्ट तो अच्छा है, अब इसको Export कहाँ पे करें? तो टॉप सेवन कंट्रीज में आपको यहाँ पे बताता हूँ जहाँ पे आप कॉपर के आर्टिकल Export कर सकते हो। First U S A, second Peru, third Colombia, fourth Germany, fifth United Arab Emirates, sixth U K, seven China. ये जो कंट्रीज है यहाँ पे आप कॉपर आर्टिकल Export कर सकते हो। नेक्स्ट है ये प्रोडक्ट जो है इंडिया में कहाँ कहाँ पे मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे इंडिया के अंदर साउथ इंडिया में मिलेगा, यू पी में मिलेगा, राजस्थान में मिलेगा, झारखंड में मिलेगा। ये जो प्रोडक्ट है ये जगहों पे मिलेगी आपको। उसमें भी यू पी स्टेट है वो बहुत ही फेमस है कॉपर यूटेंसिल्स के लिए। नेक्स्ट है कॉपर आर्टिकल को Export करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। तो सबसे पहले आपको एक कंपनी बनाना पड़ेगा, उसका करंट अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, आई ई सी लेना पड़ेगा, आर सी एम सी लेना पड़ेगा एंड जी एस टी लेना पड़ेगा। इसके अंदर आर सी एम सी जो है आप E P C engineering export promotion council का ले सकते हो, या हैंडीक्राफ्ट में आपके आर्टिकल्स आते हैं तो हैंडीक्राफ्ट Export प्रमोशन काउंसिल का आर सी एम सी आप ले सकते हो। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है, पहली बार आप जब Export करोगे एयरपोर्ट से या फिर पोर्ट से, आपको एडी कोड रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। उसके बाद आपको इनवॉइस बनाना है, पैकिंग लिस्ट बनाना है, शिपिंग बिल जो है आपका सी एच ए फाइल करेगा और बिल ऑफ लेडिंग जो है आपका सी एच ए आपको देगा। अगर आपका बायर आपसे टेस्टिंग रिपोर्ट मांगता है तो आपको टेस्टिंग रिपोर्ट भी देना पड़ेगा, मतलब जो प्रोडक्ट है उसका आपको टेस्टिंग भी करवाना पड़ेगा। एंड सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन अगर बायर मांगता है तो वो भी आपको निकालना पड़ेगा, और कोई स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट बायर मांगता है तो आपको देना पड़ेगा, वरना जनरली यहाँ पे इतने डॉक्यूमेंट कॉपर आर्टिकल Export में लगते हैं। नेक्स्ट है Export का पैकेजिंग कैसे करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, मैं खुद भी Export करता हूँ तो मैं कैसे पैकिंग करता हूँ आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो ये जो बॉटल होता है इसको प्लास्टिक की जो बैग होती है उसमें रैप करते हैं। इसके बाद इसको बबल का बैग आता है, आप देख सकते हो बबल वाला बैग है, तो इसके अंदर जो है पैक करते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो। क्योंकि ये बबल वाला जो पैकिंग होता है ये बहुत ही अच्छा है, गुड्स के लिए सेफ्टी होता है। आप देखो अमेज़न से भी कोई चीज़ आप मंगाते हो तो भी क्या होता है कि बबल वाला पैकिंग रहता है। और मैं आपको बता दूं, आपका जो बायर है वहां पे मैं भी विदेश के अंदर ई कॉमर्स पे बेचता हो तो ऐसा जो पैकिंग है उसको फिर यहाँ पे आप देख सकते हो कॉरुगेटेड बॉक्स के अंदर पैक करना है। तो इस हिसाब से पैक करके जो है मैं कॉपर बॉटल को Export करता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। देखिए यहाँ पे अच्छी बात क्या है कि ये ये ऐसे पैक किया, इस ऐसी दस दस या बीस बीस बोतल बड़े कार्टून में मैं पैक करूंगा और बायर को यहां से मैं बेच दूंगा। बायर के लिए यहां पे क्या अच्छी बात है कि उसको किसी को बेचना है तो सीधा सिंगल सिंगल पीस डिजाइन के हिसाब से वो किसी को दे सकता है, तो उसको वहां पे कोई एक्स्ट्रा कॉस्टिंग नहीं लगेगा। इसलिए बायर जो है कॉपर आर्टिकल को ऐसे पैकिंग में जनरली मंगाते हैं। तो यहाँ पे जो है पैकेजिंग कोई बड़ी बात नहीं है, कॉपर आर्टिकल है, टूटने वाली इतनी चीज नहीं है, तो अच्छी तरह से आप पैक करके Export कर सकते हो। और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बॉक्स के अंदर आप पैक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो ऐसे बॉक्स में भी आप इसको पैक कर सकते हो। नेक्स्ट है how to find buyer for copper article. देखिए बायर फाइंड करना है ना, बहुत ही कॉमन है। आप बायर फाइंड करने के लिए जो रास्ते हैं वो तो सेम है, बट यहाँ पे आपके पास एक स्किल होगा तभी एक बायर को आप कन्विंस कर पाओगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपको स्किल डेवलप करना पड़ेगा। कम्युनिकेशन स्किल हो गया, निगोशिएशन स्किल हो गया, एक पॉजिटिव एटीट्यूड हो गया, ये सब आपको डेवलप करना पड़ेगा। मार्केट में आपको रहना पड़ेगा, तभी जाके एक सक्सेसफुल एक्सपोर्टर आप बन सकते हो। ये सारी चीज़ें आपको सीखनी पड़ेगी। आप प्रैक्टिकली एक एक्सपोर्टर से export import सीखना चाहते हो, गुजराती बिजनेसमैन से बिजनेस सीखना चाहते हो, तो हमारा जो ट्रेनिंग है एवरीथिंग अबाउट export import को ज्वाइन कर सकते हो। बायर कैसे फाइंड करना है, तो सबसे पहले आप एग्जीबिशन में पार्ट लेके आप जो है कॉपर आर्टिकल के बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट जो है आप एम्बेसी का हेल्प लेके आप कॉपर आर्टिकल के बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट जो है आपको बायर फाइंड करना है तो आप सोशल मीडिया का भी यूज कर सकते हो। यस, ये बहुत ही अच्छा वे है, सोशल मीडिया का यूज करके भी आप कॉपर आर्टिकल के बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट आप गूगल का भी यूज करके आप बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट आपके कोई फ्रेंड्स एंड रिलेटिव विदेश में है तो उसका भी आप जो है हेल्प ले सकते हो। नेक्स्ट है आप बी टू बी वेबसाइट के ऊपर पेड में रजिस्ट्रेशन लेके वहां से भी इंक्वायरी लेके इंक्वायरी को डन कर सकते हो। मतलब बायर फाइंड करने के बहुत सारे रास्ते हैं, तो यहां पे जो बताए उस रास्ते से आप ये प्रोडक्ट के बायर फाइंड कर सकते हो। अब नेक्स्ट बात है, ये प्रोडक्ट को Export करना है तो स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस रहेगा। इसको मैं भी Export करता हूं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे पहले मैं बायर ढूंढता हूं। बायर की इंक्वायरी आती है, वो मेरे से कोटेशन मांगता है, तो कोटेशन मांगता है तब मेरे पास प्राइसिंग होना चाहिए, इसलिए मैं क्या ढूंढता हूं, सप्लायर ढूंढता हूं। तो आपको भी सप्लायर ढूंढना पड़ेगा, उसके पास से फोटो वगैरह आपको लेना है और उसका प्राइसिंग लेना है। उसके बाद आपको खुद को अपना प्राइसिंग करना है, सी एच ए को कॉन्टेक्ट करके आपका प्राइसिंग करना है। बायर जो है उसे कोटेशन देना है, बायर आपसे निगोशिएशन भी कर सकता है। उसके बाद डील को डन करना है। जैसे मेरा डील डन हो जाता है तो जनरली पेमेंट टर्म होता है thirty percent advance and seventy percent before delivery. तो बायर जो है पेमेंट करता है, उसके बाद मैं सप्लायर को ऑर्डर देता हूं कि भाई मेरे को इतनी इतनी बॉटल चाहिए, इतने इतने आर्टिकल चाहिए, वो बना के मुझे यहाँ पे भेज देता है। फिर मैं यहाँ से उन उसका इनवॉइस एंड पैकिंग लिस्ट बनाता हूँ, सी एच ए को देता हूँ, कस्टम क्लियरेंस होता है और मेरा गुड्स यहाँ से Export हो जाता है। तो Export import करना बहुत ही इजी है, आप भी export import business कर सकते हो और सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बन सकते हो। Let's go global together. Thank you. जय हिंद।
Thank you for watching this video. क्या आप step by step practically export import सीखना चाहते हो? Then join advance level export import practical training, everything about export import, जिसके अंदर हंड्रेड परसेंट export import सिखाने का गारंटी है with life time support. To registered call now. Let's go global together. Thank you.